हलो फ्रेंड्स आप सफी का अपने यूटूब चैनल पर हारदिक स्वागत है इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कानपूर यूनिवेस्टी एनुल एकजाम 2020 नई परिच्छा स्कीम कब आने बाली है तो फ्रेंड्स आप सफी के लिए ये वीडियो महत पूर्ण है बटन पर क्लिक कर लें जैसे कि कानपूर यूनिवेस्टी से रेलेटेट एटू जैड इनफार्मिशन आपके पास सबसे पहले और फिरी में पहुंसती रहे तो चलिए फ्रेंड्स वीडियो को स्टाट करते हैं और सीधा आपको लेचलते हैं कानपूर यूनिवेस्टी की तो फ्रेंड्स फाइनली हम लोग आ चुके हैं च्छत्पति साहो जी माराज यूनिवेस्टी कानपूर यूनिवेस्टी की बेव साइट पर लगातार मेरे पास कमेंट आ रहे हैं कि सर ये बताईए जो मेरा पर्यावण का पेपर बाकी रहे गया है वो होगा की नहीं होगा और सारे पेपर हो चुके हैं पर्यावण में फेल हो जाओंगा तो क्या होगा और जो अठारा तारीक से पहले पेपर हो चुके हैं वो क्या कैंसल होगे तो फ्रेंड्स आप बिल्कुल कंफर्न है जो पेपर 18 मार्च से पहले हो चुके हैं वो दोबारा नहीं होगे आपके वही पेपर मानने होंगे अब बात करते हैं जो बहुत सारे कमेंट आने की सार ये बताईए कि नई स्कीम अब कब लांच होगी जिससे कि हमें पता चल सके कि आप कब से पेपर स्टार्ट होने बाले हैं जैसा कि आप ब्यानते हैं 19 मार्च को मैंने एक वीडियो डाला था जिसमें मने आपको बताये था कि छतपर साउजी माराद ने अपना न्यूजपेपर में एक अड़्ट टार्मेंट निकाला है और उसमें निकाला है कि कि एन्यूल कलेंडर में बदला हो जाएगा और कोरोना वायरस की चलते 20 विद्याले प्रसासन जो परिच्छाएं बाकी रहे गई हैं यानि जो पोस्ट परंड हो गई है उन परिच्छाओं को 20 विद्याले प्रसासन 15 अपरेल के बाद कराना चाहता है तो फ्रेंड्स अगर अगर देखना चाहते हैं तो आप देख सकते हैं 19 मार्ट के न्यूज पेपर में इसका लिंक दिया गिया है लिंक मतलब कि अपूरा कटेंगी निकला है विस विद्याले प्रसासन की ओर से दैनिक जागरन पे न्यूज पेपर में अब फाइनली हम बात करने वाले हैं कि कानपूर उनिवस्टी दोरा नया नोटिफिकेशन जारी किया जाया जैसे हमें कोई नई इंफार्मेशन मिलेगी तो आपके पास सबसे पहले वीडियो आ जाएगा इसलिए चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें वेल आइकन के साथ-साथ आल के बाटन पर क्लिक कर लें थैंक्स फर वाचिंग और सब्सक्राइब मैं चैनल